Hello learners, this is Ashish Kumar and I hope you all are doing good. Students, आज का ये वीडियो होने वाला है स्पेशली हमारे बिजनेस ओनर्स के लिए, डेवलपर्स के लिए और हमारे सभी लर्नर्स के लिए। बेसिकली हमारे बिजनेस ओनर्स और डेवलपर्स क्या करते हैं, या तो खुद के बिजनेस को ऑनलाइन ले जाने के लिए या अपने क्लाइंट्स के लिए डेवलपर्स क्या करते हैं, वेबसाइट्स क्रिएट करते हैं। और ये जो वेबसाइट्स हैं, इन वेबसाइट्स के जरिए हमारा पूरा बिजनेस जो है वो मैनेज करा जाता है, ऑपरेट करा जाता है। हमारे सारे क्लाइंट्स हमारी वेबसाइट के जरिए हमसे कनेक्ट कर पाते हैं। अब ये जो वेबसाइट हम बनाते हैं, यहाँ पे हम एक अच्छी वेबसाइट तो बना देते हैं, बट वो वेबसाइट सिक्योर हो ये ज़रूरी नहीं है। और हमारी साइबर सिक्योरिटी हमें एक बात सिखाती आई है कि आपकी वेबसाइट में जितने ज़्यादा फंक्शंस होंगे उतनी ही ज़्यादा वल्नरेबिलिटीज भी बढ़ती चली जाएगी। अब इससे बचने के लिए हम नॉर्मली क्या करते हैं सर, हम penetration testers, white hat hackers या एथिकल हैकर्स या साइबर सिक्योरिटी प्रोफेशनल्स को हायर करते हैं। वो टेस्टिंग करते हैं, हमारी वेबसाइट में कमियां ढूंढ के हमें बताते हैं और एक कंटिन्यूस प्रोसेस के जरिए हम वेबसाइट को लगातार सिक्योर करते जाते हैं। बट यहाँ पे एक बेसिक टेस्ट भी हमें करना आना चाहिए जिसमें हम किसी पे डिपेंड ना होकर एक अच्छे लेवल का टेस्ट रन कैसे करें जिसकी मदद से हमें पता लग जाए कि हमने जो वेबसाइट बनाई है उस वेबसाइट में हमने अच्छे लेवल की सिक्योरिटी अप्लाई करी है नहीं करी है, फिल्टर्स अप्लाई करे कि नहीं करे, यानी रूल्स एंड रेगुलेशंस हमने अपनी वेबसाइट में कैसे लगाए हैं। तो यहाँ पे इसके लिए हमारे पास आते हैं ऑटोमेशन टूल्स। वो टूल्स जिन पे हम बस अपनी वेबसाइट का डोमेन नेम देते हैं, एड्रेस देते हैं और वो अपना आप उस वेबसाइट पे टेस्टिंग करते हैं, उस वेबसाइट में वल्नरेबिलिटी असेसमेंट करते हैं, कमियां ढूंढते हैं, हमें बताते हैं वो कमियां क्या है, किस लेवल की है, उनसे कैसे सेफ रहा जाए ताकि हम उन कमियों से अपनी वेबसाइट को सिक्योर कर सकें। अब ऐसा ही एक बहुत ही शानदार ऑटोमेशन टूल आज हम यूज लेने वाले हैं जो कि OWASP के जरिए बनाया गया है, open web application security project. एक ऐसा प्रोजेक्ट जो कंटिन्यूसली मार्केट को एनालाइज करता रहता है, खुद को अपडेटेड रखता है और उसी के टॉप टेन रूल्स के जरिए डेवलपर्स और हैकर्स अपने अपने करियर में आगे बढ़ पाते हैं, यानी डेवलपर्स वेबसाइट को सिक्योर कर पाते हैं और हैकर्स वेबसाइट में अच्छे लेवल पर वल्नरेबिलिटीज ढूंढ पाते हैं। इसके अलावा अगर आप में से कोई भी Ethical Hacking, Penetration Testing या बग बाउंटी हंटिंग जैसे एडवांस कोर्सेज में enroll होना चाहता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको फॉर्म लिंक मिल जाएगा जिसे आप फिल करके आज enroll कर सकते हैं अपने फेवरेट कोर्स में। तो लर्नर्स, असल में ये जो OWASP है, O W A S P, ये एक प्रोजेक्ट है, एक ऐसा प्रोजेक्ट जिसका काम है मार्केट को एनालाइज करके उसमें वेब टेक्नोलॉजी से किसी भी टेक्नोलॉजी में क्या कमियां चल रही है उन कमियों की एक लिस्ट बनाता है, उन्हें अरेंज करता है हाई टू लो के फॉर्मेट में और टॉप टेन रूल्स मार्केट में रिलीज कर देता है कि ये वो दस बड़ी कमियां हैं या ये वो दस बड़ी कमियों की कैटेगरीज हैं जो फिलहाल मार्केट में चल रही है, मार्केट को खराब कर रही है। बेसिकली इनकी वजह से जो काफी सारे अटैक्स हो रहे हैं वो हमें डिफाइन कर देती है और इन कमियों से खुद को सिक्योर कैसे रखा जाए वो भी हमें समझाती है और इन्हें टेस्ट कैसे करा जाए वो भी बताती है, जो हैकर्स के, सिक्योरिटी प्रोफेशनल्स के ज्यादातर काम आता है। अब इसी प्रोजेक्ट ने खुद का एक सॉफ्टवेयर बनाया है जिसमें अपनी नॉलेज अपडेट करता रहता है और वो सॉफ्टवेयर बहुत अच्छे लेवल पर वेबसाइट में ऑटोमेशन टेस्टिंग परफॉर्म करेगा। इस सॉफ्टवेयर का नाम है लर्नर zaproxy। ये टूल हमें हमारी लिनक्स मशीन में प्री इंस्टॉल यानी पहले से इंस्टॉल मिल जाएगा और अगर नहीं भी मिलता है तो आप जैसे zaproxy लिख के एंटर प्रेस करेंगे इसका इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। फिर भी ना हो तो हम क्या कर सकते हैं सर, हम पहले तो रूट परमिशन दे देंगे, देन हम यहाँ पे कमांड लिखेंगे zaproxy और एंटर प्रेस कर देंगे।
तो हमारे टूल का इंस्टॉलेशन यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। अगर टूल पहले से इंस्टॉल होगा तो ये हमें बता देगा और अगर टूल का पुराना वर्जन होगा तो ये उसे अपडेट भी कर देगा। फिलहाल आप देख सकते हैं कि हमारा टूल को अपडेट करा है बिकॉज इसका लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे अवेलेबल है। सो लर्नर्स, अब हमारा टूल यहाँ पे सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। हम इसे रन करेंगे और रन करने के लिए हम फिर से सेम कमांड लिखेंगे which is zaproxy और एंटर प्रेस करेंगे। लेकिन जब आप पहली बार इस टूल को स्टार्ट करेंगे ना तो हो सकता है आपको कुछ एरर्स आए। फिलहाल तो मैंने उस प्रोसेस को रोका है, मेरे एरर नहीं आ रहा है यहाँ पे कोई, लेकिन हो सकता है आपके केस में एरर आए और वो एरर ये होगा कि ये टूल जिस जावा के वर्जन के जरिए बनाया गया है आपके डिवाइस में फिलहाल वो वर्जन नहीं है या फिर आपके डिवाइस में फिलहाल वो वर्जन एक्टिव नहीं है। तो ये आपको कहेगा कि भाई मुझे तो आपने जावा 11 या 12 के जरिए बनाया गया है, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आपकी मशीन में जो जावा है वो भी 11 या 12 वर्जन सिलेक्टेड हो इस प्रोग्राम को रन करने के लिए। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, कमांड रन करते हैं which is update alternatives hyphen hyphen config space Java. जब हमें कमांड रन करेंगे तो यहाँ पे ही हमें वर्जन्स बताएगा। आप देख सकते हैं जावा 17, जावा 11, जावा 17 और जावा 8। ये फिलहाल मेरे पास ये तीन वर्जन अवेलेबल है, 17, 11 एंड 8। हमें यहाँ पे फिलहाल 17 वर्जन चाहिए और आप देख सकते हैं जीरो के आगे एस्ट्रिक बना हुआ है, यानी ये पॉइंटर ऑलरेडी सिलेक्ट हो चुका है। पर फिर भी अगर आपका हो सकता है जावा 8 या 11 यूज हो रहा है और आपको एरर आए तो आपको कुछ नहीं करना, आपको पता है जीरो नंबर पे 17 लिखा हुआ है तो आपको जीरो लिख के एंटर प्रेस कर देना है और आपका ये जो वर्जन है सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद अगर हम लिखते हैं zaproxy तो हमारा टूल सक्सेसफुली स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। अब इसके स्टार्ट होते हमें समझ आएगा कि ये जो ग्राफिकल टूल है वेबसाइट ऑटोमेशन टेस्टिंग का, जो किसी भी टेक्नोलॉजी में बनी हुई वेबसाइट को टेस्ट कर सकता है, इसे यूज कैसे लेना है। यहाँ पे जो पॉपअप हमारे पास आ रहा है हम इसे कैंसिल कर देंगे क्रॉस बटन के जरिए। उसके अलावा ऑटोमेटेड स्कैन हमारे पास यहाँ पे लिखा है, हम इस पर क्लिक करेंगे और हमसे एड्रेस मांगेगा उस वेबसाइट को जिसको हम टेस्ट करना चाहते हैं। अगेन लर्नर्स, इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा कि जिस भी वेबसाइट की टेस्टिंग करने की परमिशन हमारे पास नहीं है, हम उस वेबसाइट पे कभी भी टेस्टिंग परफॉर्म नहीं करते हैं, वो लीगल नहीं है। तो हम यहाँ पे उन्हीं वेबसाइट्स पर टेस्टिंग करेंगे जो हमें अलाउ कर रही है कि हम ऑटोमेशन टूल्स के जरिए उन वेबसाइट्स पर स्कैनिंग कर सकें, या तो उन वेबसाइट के ओनर्स हम हो या वो हमें इस चीज़ को अलाउ कर रही हो, रिटर्न परमिशन दे रही हो। वैसे एक वेबसाइट हमारे इंटरनेट यानी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है जिस पर हम किसी भी तरीके के कोई भी अटैक्स टेस्ट कर सकते हैं, वो हमें इस चीज़ की परमिशन दे रही है। इस वेबसाइट का यूआरएल हम यहाँ से लेंगे। इस वेबसाइट का नाम है test P H P dot one web. तो हम यहाँ पे इसका एड्रेस लिख के एंटर प्रेस कर देते हैं और ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे इसका कंप्लीट यूआरएल कॉपी करने के लिए कंट्रोल ए और कंट्रोल सी, है ना, select all and copy button को हमने प्रेस करा है। अब हम चलेंगे हमारे टूल पे और यहाँ पे हम कंट्रोल ए और कंट्रोल वी पेस्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी वेबसाइट का एड्रेस यहाँ पे आ चुका है जिसे हम स्कैन करना चाह रहे हैं। अब इस स्कैनिंग में एग्जैक्टली होगा क्या, बैकग्राउंड में ये टूल करेगा क्या? सर सबसे पहले ये आपकी वेबसाइट का पूरा स्ट्रक्चर लाने की कोशिश करेगा। स्ट्रक्चर से मेरा मतलब है इस वेबसाइट में जितने भी फाइल्स, फोल्डर्स और डेटा पड़ा है ये उन सबके यूआरएल्स ढूंढेगा पहले। जैसे ही सारे यूआरएल्स मिल जाएंगे उसके बाद हर एक यूआरएल के जरिए क्या होता है सर, यूआरएल के जरिए वो किसी पेज पे पहुंचेगा और पेज पे नो डाउट कोई ना कोई फंक्शन होगा, कहीं लॉगिन होगा, कहीं लॉग आउट होगा, कहीं चेंज यूजर नेम होगा, पासवर्ड होगा, कुछ भी हो सकता है। तो हर पेज में कोई ना कोई फंक्शन तो जरूर होगा। तो ये उन पेज में जो फंक्शंस रखे हुए हैं वहां पे जाके टेस्टिंग करेगा कि क्या वहां पे कोई कमियां हैं या नहीं है, वल्नरेबिलिटीज है या नहीं है, लूपहोल्स है या नहीं है।
जैसा हमें पता है, हमने स्टार्टिंग में समझा था, साइबर सिक्योरिटी हमें स्टार्टिंग से सिखाती है ये कि किसी भी वेबसाइट में जितने ज़्यादा फंक्शंस होंगे उतनी ज़्यादा वल्नरेबिलिटीज होगी। इसका मतलब जो हमें कमियां और वल्नरेबिलिटीज मिलती है वो फंक्शंस में मिलती है। तो पहले यूआरएल्स मिलेंगे, यूआरएल्स के जरिए पेज तक पहुंचेंगे और वहां पे उन फंक्शंस में हम टेस्टिंग करेंगे, यानी अलग अलग लूप होल्स ढूंढने की कोशिश करेंगे, वल्नरेबिलिटीज ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो उसके लिए सर यहाँ पे जो हमारे पास प्लस का एक सिंबल है, ऐड बटन जो है, हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से स्पाइडर नाम का ऑप्शन ऐड कर देंगे जो सारे यूआरएल्स कैप्चर करने का काम करेगा। वेबसाइट का पूरा स्ट्रक्चर जो है, जितने भी यूआरएल्स हैं वो एक्सट्रैक्ट करने में स्पाइडर हमारी मदद करेगा। और उसके अलावा जब वो सारे यूआरएल्स मिल जाएंगे तो उन्हें भेजा जाएगा एक्टिव स्कैन के पास, जहाँ पे एक एक अटैक को ट्राई करा जाएगा। तो हमने दोनों ही फंक्शन यहाँ पे मैनुअली ऐड कर दिए। अब हमें कुछ नहीं करना है, हम वेबसाइट दे चुके हैं, हम चाहें तो यहाँ से इसका मोड चेंज कर सकते हैं, बट मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा एक सेफ टेस्टिंग के लिए, ताकि वेबसाइट क्रैश ना हो, वेबसाइट पे ज़्यादा लेवल के पैकेज ना जाए, ज़्यादा पैकेज ना जाए, डॉस अटैक में कन्वर्ट ना हो जाए। तो हम स्टैंडर्ड अटैक ही ट्राई करते हैं, स्टैंडर्ड मोड ही ट्राई करते हैं। हमने इस पर क्लिक करा और अटैक बटन पे क्लिक करा तो शायद आप यहाँ पे देख पाएं कि अब स्पाइडरिंग के अंदर सारे यूआरएल्स जो हैं वो कैप्चर होना स्टार्ट हो चुके हैं। जैसे ही ये सारे यूआरएल्स यहाँ पे आ जाएंगे, ये अपना आप उस प्रोसेस को भेज देगा हमारे एक्टिव स्कैन के पास में। आप देख सकते हैं एक्टिव स्कैन स्टार्ट हो गया। अगर वेज स्पाइडर आपका स्टार्ट हो भी जाए तो आप इसे स्टॉप कर सकते हैं, हमें इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है फिलहाल, है ना। ऑल्दो हम यहाँ से इस ऑप्शन को हटा भी सकते थे, हमने अभी हटाया नहीं था, बट कोई दिक्कत नहीं है। एक्टिव स्कैन में अगर आप इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पे हमारे पास एक सिंबल आ रहा है जिस पर अगर आप जाएंगे तो स्कैन प्रोग्रेस या शो स्कैन प्रोग्रेस डिटेल्स लिखा हुआ आएगा। हमने इस पर क्लिक करा और ये बता रहा है कि इतने सारे अटैक्स टेस्ट हो चुके हैं और इतने और अटैक्स यहाँ पे टेस्ट होने वाले हैं। तो ये सारी वल्नरेबिलिटीज जो हैं, ये अलग-अलग तरीके के जो अटैक्स हैं, सारे अटैक्स हमारी वेबसाइट पे टेस्ट हो रहे हैं। और जैसे ही सारे अटैक्स टेस्ट हो जाएंगे, उनका आउटपुट हमें यहाँ पे अलर्ट्स के अंदर देखने को मिलेगा। तो जितनी भी डिटेल्स, जितनी भी वल्नरेबिलिटीज, जितनी भी कमियां हमारे टूल ने रिकॉर्ड करी होगी, वो सारी हमें यहाँ पे अलर्ट्स में शो कर देगा। आप देख सकते हैं जो सबसे नीचे आपको ब्लू कलर में दिख रही है, ये वो डेटा है जो इन्फॉर्मेशन है, यानी कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर इसे लग रहा है कि इस वेबसाइट के अंदर लीक हो रही है तो वो इसने हमें यहाँ पे बताने की कोशिश करी। आप देख सकते हो इसके रिस्क के अंदर इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ आ रहा है। देन सर यहाँ पे ये जो हमारे पास येलोइश कलर में डेटा आ रहे हैं, फ्लैग्स आ रहे हैं, ये क्या है, इन्हें हम कहते हैं लो लेवल की वल्नरेबिलिटीज। वो वल्नरेबिलिटीज जिन्हें इग्नोर करा जा सकता है और अगर आप रिजॉल्व करना चाहें तो रिजॉल्व भी कर सकते हैं। देन आता है मीडियम लेवल की वल्नरेबिलिटीज, जिन्हें हम नॉर्मली प्रेफर करते हैं कि इग्नोर ना करें, जितना हद तक पॉसिबल हो सकता है हम इन्हें रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं। उसके बाद हमारे पास रेड कलर में हाई लेवल वल्नरेबिलिटीज भी आती है जो फिलहाल इसने कैप्चर नहीं करी है, बट इन केस अगर ये कैप्चर करता है तो आप देख पाते हैं कि हाई लेवल वल्नरेबिलिटीज यहाँ पे रिस्क के अंदर हाई लिखा हुआ दिखेगा आपको, फिलहाल मीडियम लिखा हुआ दिख रहा है। सर ये कॉन्फिडेंस में हाई क्यों लिखा हुआ है, यानी हमें कंफर्म कर रहा है कि मैं इस बात को लेकर काफी हद तक श्योर हूँ कि यहाँ पे ये कमी है, मीडियम लेवल की सही बट ये कमी है। कमी क्या है उसका नाम हमें यहाँ पे बता रहा है। सर हमें तो इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है, तो ये हमें उस कमी के बारे में पहले डिस्क्रिप्शन में डिटेल में समझाएगा कि एग्जैक्टली ये कमी होती क्या है, इससे क्या इंपैक्ट पड़ता है, कितनी डेंजरस है। और स्क्रॉल डाउन करेंगे यहाँ पे, अगर हम यहाँ से हम और स्क्रॉल डाउन करते हैं तो आप देखोगे इसकी कुछ अदर इन्फॉर्मेशन भी बता सकता है। तो यहाँ पे हमें बता रहा है कि उस कमी का सॉल्यूशन क्या है, उसे रिजॉल्व कैसे करा जाए। और उसी के साथ साथ अगर आप इसके बारे में और पढ़ना चाहते हैं तो ये आपको रेफरेंसेस भी प्रोवाइड कर रहा है, जहाँ पे जाके आप इस वेबसाइट के बारे में और डिटेल में पढ़ सकते हो, समझ सकते हैं, इन कमियों के बारे में और डिटेल में पढ़ सकते हो, समझ सकते हैं।
तो इस तरीके से लर्नर्स हमारा ये zap proxy जो है हमें फाइनली एक वेबसाइट से रिलेटेड अच्छा खासा आउटपुट लाकर दे देता है। हमें पता लग जाता है कि हमारी वेबसाइट में बेसिक सिक्योरिटीज हम अप्लाई कर पाए हैं या नहीं कर पाए। उसके अलावा हम पेनिट्रेशन टेस्टर्स को जरूर हायर करते हैं क्योंकि उनके जैसा काम कोई भी ऑटोमेशन टूल परफॉर्म नहीं कर सकता, बट फिर भी हमें एक आइडिया जरूर दे देता है और बेसिक वल्नरेबिलिटी सिक्योर करने में अच्छा सपोर्ट देता है। और सर जब आप अपने सारे टास्क परफॉर्म कर देते हैं तो आप चाहोगे डेटा सेव हो जाए, तो आप यहाँ पे रिपोर्ट पे क्लिक करके एक रिपोर्ट जनरेट कर सकते हो। आप यहाँ पे देख रहे हो जनरेट रिपोर्ट का ऑप्शन आ रहा है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपसे पूछेगा किस तरीके की रिपोर्ट जनरेट करना चाह रहे हो, उसकी लोकेशन क्या रखनी है। फिलहाल रूट लोकेशन इसको सिलेक्ट करा गया, तो मैं इसे चेंज कर देता हूँ। हम यहाँ पे जो लोकेशन रखेंगे वो लोकेशन है, बिकॉज हमें पता है रूट फाइल्स ब्राउजर में ओपन करने में इशू आता है, तो हम होम में जाएंगे, काली में जाएंगे और यहाँ पे हम चाहते हैं कि डेस्कटॉप में हम जितनी भी आउटपुट है उसको स्टोर करा दें। सेव पे हमने क्लिक करा। अब इस लोकेशन पे हमारी एक फाइल क्रिएट हो जाएगी और वहाँ पे हमारा सारा डेटा हमें देखने को मिलेगा, है ना। टेम्पलेट देख लेते हैं, ठीक है, आई थिंक सारी चीज़ें सही हैं यहाँ पे बाय डिफॉल्ट, हमें और कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हम बस यहाँ पे जनरेट रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे और कुछ ही सेकंड्स में आप देखेंगे कि आपका जो डेस्कटॉप है, हम डेस्कटॉप पे चलते हैं, वहाँ पे एक रिपोर्ट जनरेट हो चुकी है। जब इस रिपोर्ट पे आप क्लिक करेंगे तो बाय डिफॉल्ट आपके ब्राउजर में अपना ओपन हो जाएगी और ओवरऑल जो भी डेटा आपके zaproxy सॉफ्टवेयर ने कैप्चर करी थी वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी और एक काफ़ी अच्छे फॉर्मेट में देखने को मिलेगी। आप देख सकते हैं सारा कंटेंट, यानी आपको ओवरऑल प्रॉपर इंडेक्स यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। उस इंडेक्स के बाद आप एक एक डिटेल देख पा रहे हैं, किस वेबसाइट पर स्कैनिंग करी, कितनी कमियां मिली है, किस लेवल की मिली है, है ना। तो सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे फॉर्मेट में यहाँ बता रहा है। जो भी डिटेल्स आपने वहाँ देखी थी उसको एक अच्छे फॉर्मेट में आउटपुट क्रिएट करके दे रहा है ताकि आप किसी को रिपोर्ट भी कर सकें। बट अगेन लर्नर्स, इस बात का बहुत ध्यान रखना है, जब तक आपके पास रिटर्न परमिशन ना हो तब तक हम ऑटोमेशन टेस्टिंग किसी भी वेबसाइट पे परफॉर्म नहीं करते हैं। आई बिलीव लर्नर्स आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा।